डियर स्टूडेंट्स, ये प्रैक्टिस टाइम है रुपीज़ एंड पैसे का, फोर्टी नंबर चैप्टर। पहला क्वेश्चन है convert the following into paise. हमें क्या करना है, इनको पैसे में चेंज करना है रुपीज़ को। वन रुपये में कितने पैसे होते हैं हम कर चुके हैं, हमें सबको पता है कि वन रुपये में हंड्रेड पैसे होते हैं। कितने पैसे होते हैं? हंड्रेड पैसे। फाइव रुपीज़ में फाइव हंड्रेड पैसे, सेवन रुपीज़ में सेवन हंड्रेड पैसे, फोर रुपीज़ में फोर हंड्रेड पैसे। अब देखिए थ्री रुपीज़ और फोर्टी, यहाँ पे देखो थ्री पॉइंट फोर्टी रुपीज़ हैं, यानी कि थ्री रुपीज़ और फोर्टी पैसे। पहले भी बताया था कि डेसिमल ये पॉइंट है, जो पॉइंट है इसको हम डेसिमल बोलते हैं। इससे इधर वाली वैल्यू जो होती है राइट साइड वाली, वो पैसे होते हैं और इधर वाले रुपये होते हैं। मतलब ये थ्री रुपीज़ और फोर्टी पैसे हैं, ठीक है। तो थ्री रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं? थ्री हंड्रेड प्लस में फोर्टी पैसे ऑलरेडी हैं, तो कितने हो जाएंगे ये टोटल पैसे? थ्री हंड्रेड फोर्टी पैसे हो जाएंगे। ओके, अब देखिए convert, next question, convert the following into rupees. अब इनको रुपीज़ में कन्वर्ट करना है। सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव पैसे हैं, ठीक है। अब देखो सेवन हंड्रेड जो है वो रुपीज़ बन सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो ट्वेंटी फाइव है वो पैसे हैं, उनको हम रुपीज़ नहीं बना सकते, वो पैसे ही रहेंगे वैसे तो। लेकिन हम उसको जब रुपीज़ में लिखते हैं ना, तो हम लग, कैसे लिखते हैं, सेवन पॉइंट पॉइंट लगा के लिख देते हैं, पॉइंट ट्वेंटी फाइव। तो ये अब रुपीज़ में कन्वर्ट हो गया, पॉइंट ट्वेंटी फाइव बन के, पॉइंट ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में चेंज हो गया। अभी अब इसको हम रुपीज़ बोलेंगे, पैसे नहीं बोलेंगे। सेवन पॉइंट अगर लग, लग जाता है तो हम इसको रुपीज़ में मानते हैं। अब यहाँ पे भी थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव पैसे, तो थ्री हंड्रेड तो रुपीज़ बन जाएंगे और फोर्टी फाइव पैसे हैं तो पॉइंट के इधर लिखे जाएंगे। Eight hundred sixty eight rupees और सिक्सटी पैसे हैं तो पैसे वाला पॉइंट के इधर लिखा जाएगा। लेकिन अब ये रुपीज़ बन चुका है, इसको हम रुपीज़ में कन्वर्ट कर रहे हैं, रुपीज़ में लिखेंगे। फाइव हंड्रेड फिफ्टी में फाइव पॉइंट फिफ्टी रुपीज़, ऐसे सिक्स हंड्रेड थर्टी फाइव में सिक्स पॉइंट थर्टी फाइव। अब ये रुपीज़ में कन्वर्ट हो गए हैं। अब देखिए next question, fill in the blanks. Rupees seven plus rupees eight add करना है, ईजी है। सेवन और एट को ऐड कर देंगे तो कितने रुपीज़ बन जाएंगे, फिफ्टीन। यहाँ पे rupees ten, rupees twenty, rupees five, सबको ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, देखो टेन और ट्वेंटी थर्टी, थर्टी और five thirty five rupees. Ten twenty और एट ट्वेंटी, सॉरी ऐसे कर लो, ट्वेल्व और एट ट्वेंटी, ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर्टी, फोर्टी रुपीज़। अब आ जाओ यहाँ आगे। अब यहाँ पे देखो पैसे और वन रुपी है, ट्वेंटी पैसे और वन रुपी, कितने पैसे हो जाएंगे, देखो वन रुपी पैसे तो पैसे हैं ही पहले से ही, तो उनको तो हमें चेंज ही नहीं करना, लेकिन जो रुपी है उसको हम पैसे में चेंज कर लेंगे। वन रुपी में कितने पैसे, हंड्रेड, तो ट्वेंटी पैसे पहले प्लस में हंड्रेड पैसे, कितने हो जाएंगे टोटल, टोटल हो जाएंगे ये वन ट्वेंटी। सीधे सीधे वन ट्वेंटी भी लिख सकते हैं यहाँ पे, हम जगह नहीं है तो वन ट्वेंटी सीधे सीधा लिख सकते हैं यहाँ पे, लेकिन आप कॉपी में करेंगे तो पहले ऐसे दिखा देना, फिर इक्वल टू लिख के वन ट्वेंटी पैसे आ जाएंगे। ट्वेल्व रुपीज़ प्लस में एट्टी पैसे, तो टोटल कितने पैसे हमें बताना है। ट्वेल्व रुपीज़ में ट्वेल्व हंड्रेड पैसे, ट्वेल्व हंड्रेड पैसे प्लस में एट्टी इक्वल टू कितना हो जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड एट्टी, यानी कि वन थाउजेंड, ये देखो one thousand two hundred eighty है, ये one thousand two hundred eighty पैसे। डैश, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, dash twenty five paise coins make one rupee. कितने ट्वेंटी फाइव पैसे के कॉइन्स मिलके वन रुपी बनाते हैं? मेक मतलब बनाना, बनाते हैं। ट्वेंटी फाइव पैसे के कितने कॉइन्स, यहाँ पे कितने कॉइन्स लिखने हैं, बनाते हैं एक रुपया। एक रुपये में ट्वेंटी फाइव पैसे के कितने कॉइन्स होते हैं? फोर, हम कर चुके हैं ये। देखो ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फिफ्टी हो गया, फिर फिफ्टी में ट्वेंटी फाइव ऐड करो सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव में फिर ट्वेंटी फाइव ऐड करो हंड्रेड, हंड्रेड पैसे हो गए, यानी कि वन रुपी हो गया। हंड्रेड पैसे का मतलब वन रुपी। तो यहाँ पे कितने फोर होंगे ट्वेंटी फाइव पैसे के कॉइन्स। ट्वेंटी पैसे के कितने कॉइन्स मिलके एक रुपी बनाएंगे, वन रुपी बनाएंगे। देखो ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेंटी, देखो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी हो गया, फिर से ट्वेंटी सिक्सटी हो गया, फिर से ट्वेंटी एटी हो गया, फिर से ट्वेंटी हंड्रेड हो गया, है ना। यानी कि कितने कित, कितने कॉइन यूज करे हमने, देखो एक दो तीन चार और पाँच, फाइव कॉइन्स हमने यूज किए ट्वेंटी फाइव पैसे के, तब वो हंड्रेड पैसे बने, यानी कि वन रुपी बना। तो फाइव ट्वेंटी पैसे कॉइन्स मिलके एक रुपया बनाते हैं। Answer the following, the cost of one orange is seven, ठीक है, सेवन रुपीज, रुपीज सेवन। एक मैंगो की जो कॉस्ट है वो रुपीज सेवन है, but is the cost of five mangoes, five mango की कितनी हो जाएगी, फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि total cost, total cost equal to कितना हो जाएगा, फाइव क्रॉस सेवन, यानी कि रुपीज थर्टी फाइव। क्यों किया फाइव से मल्टीप्लाई, क्योंकि फाइव मैंगो लेने हैं हमें, इसलिए जितनी क्वांटिटी होगी उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं जितना प्राइस होता है उसको। या फिर हम ये भी कह सकते हैं ना कि सेवन, देखो एक मैंगो का प्राइस सेवन, फिर दूसरे मैंगो का भी सेवन, फिर तीसरे का भी सेवन, चौथे का भी सेवन, फिफ्थ का भी सेवन, तो इस तरह से फाइव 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 कितनी बार, सॉरी सेवन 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 कितनी बार आया, फाइव टाइम्स आया, तो फाइव टाइम्स सेवन यानी कि five cross seven. Nine pencils cost eighty one, what is the cost of one pencil. अब नाइन पेंसिल की कॉस्ट हमें दे रखी है rupees eighty one, then what is the cost of one pencil हमें ये पूछ रहा है। अब इसमें हमें ज़्यादा की दे रखी है और कम की निकालनी है, एक पेंसिल की निकालनी है, तो यानी कि डिवीजन होगा इसमें। अब कॉस्ट ऑफ, जब हमें देखो एक की दे रखा था प्राइस और ज़्यादा का निकालना था तो मल्टीप्लाई, अब हमें ज़्यादा का प्राइस दे रखा है और कम का निकालना है, वन, वन का निकालना है, तो हम डिवाइड, डिवाइड करते हैं। कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल, कितनी हो जाएगी? जो रुपीज़ होते हैं ना उनको डिवाइड करते हैं जो क्वांटिटी होती है उससे। नाइन पेंसिल है, नाइन से डिवाइड करेंगे। तो देखो जब हम डिवाइड करते हैं, हम कर चुके हैं नाइन नाइन चार एट्टी वन, तो नाइन आंसर आ जाएगा। सीधा सीधा हम डिवाइड कर रहे हैं ना, तो रुपीज़ नाइन आ जाएगा, नाइन रुपीज़ आ जाएगा। If one pen cost rupees eight, how many pens can you buy for rupees seventy two? अगर एक पेन का कॉस्ट एट रुपये है तो सेवेंटी रुपी टू रुपी में कितने पेन आप खरीद सकते हो? अब नंबर ऑफ पेन्स निकालने हैं, इसमें भी डिवीज़न ही होगा। अब हमें देखो वैसे तो वन पेन की कॉस्ट दे रखी थी, लेकिन अब हमें ये नहीं निकालना कि ज़्यादा पेन की कॉस्ट, ज़्यादा पेन की कॉस्ट नहीं निकालनी, कॉस्ट दोनों दे रखी है, एक पेन की भी दे रखी है और ज़्यादा वाले, ज़्यादा, ज़्यादा पेन्स की भी दे रखी है। हमसे पूछ रहा है नंबर ऑफ पेन्स, तो ऐसे जब नंबर ऑफ पेन्स पूछता है तो हमें डिवीज़न करना होता है। सेवेंटी टू को जो ज़्यादा मतलब सभी पेन्स का प्राइस है वो डिवाइडेड बाय वन पेन का कॉस्ट, उसे डिवाइड कर देंगे तो वैल्यू आ जाएगी जो हमारी नंबर ऑफ पेन्स है। तो सेवेंटी टू को हम डिवाइड करें एट से तो एट नाइन से सेवेंटी टू होता है, तो नाइन आंसर आ जाएगा। नाइन क्या आ गए? पेन्स आ गए। If four K G tomato cost rupees thirty six, what is the price of one K G tomato? Division होगा इसमें, चार किलो का प्राइस हमें दे रखा है, एक वन के जी का निकालना है, तो cost of one K G tomato या price of one K G tomato, one K G tomato कितना हो जाएगा? इसमें भी हम क्या करेंगे, प्राइस को क्वांटिटी से डिवाइड कर देंगे। ये प्राइस था, ये क्वांटिटी थी, डिवाइड कर देंगे तो फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, नाइन रुपीज़ आ जाएगा। वन के जी टमाटो नाइन रुपीज़ के आते हैं, ठीक है। अब देखिए ऐड the पैसे एज इन the example, अब ऐड करना है, यहाँ पे देखो ट्वेंटी फाइव पैसे है, यहाँ पे फाइव पैसे है, तो दोनों को ऐड कर दिया। ये वाले पैसे पहले चलते थे, ये फाइव पैसे, twenty five plus five thirty हो गया, थर्टी पैसे। अब यहाँ पे देखो ट्वेंटी फाइव प्लस में टेन है, प्लस में फाइव है, यहाँ पे कितना हो जाएगा फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव फोर्टी पैसे। हम्म, यहाँ पे कितना है फिफ्टी, तो थोड़ा यहाँ लिख लेते हैं ऊपर, fifty plus twenty five plus five plus five, ठीक है। कितना हो गया देखो, फाइव और फाइव टेन, टेन और फिफ्टी सिक्सटी, सिक्सटी और ट्वेंटी फाइव एट्टी फाइव हो गया, एट्टी फाइव पैसे, ठीक है। उसके बाद देखो फिफ्टी और फिफ्टी वन रुपी हो गया, सीधा सीधा, ये तो वन रुपी हो गया, और पैसे हंड्रेड पैसे हो गया। पैसे में पूछ रहा है तो हम ये ऐसे बताएंगे, हम्म, पैसे बताना है, तो ये देखो कितने पैसे बनेंगे, हंड्रेड, या तो यहाँ लिख ही लो, जैसे इधर ऐड भी तो कर सकते हैं, फिफ्टी और फिफ्टी हंड्रेड, हंड्रेड और वन, ये थर्टी फाइव हो गया, वन हंड्रेड थर्टी फाइव पैसे। चलो इसको हम दोनों तरीके से लिख सकते हैं, वन हंड्रेड थर्टी फाइव पैसे या फिर वन रुपी और थर्टी फाइव पैसे। वन रुपी बन गया ना वन हंड्रेड से। थर्टी फाइव पैसे। पी लिख दिया मैंने पैसे के लिए। ओके, या फिर पूरा भी लिख सकते हैं, पीछे जगह है ही। यहाँ पे देखिए फिफ्टी पैसे, फिर ten ten sixty seventy seventy और थर्टी कितना हो गया, हंड्रेड पैसे हो गया ना आई थिंक तो। हाँ देखो ट्वेंटी फाइव और फाइव थर्टी फोर्टी फिफ्टी, हाँ हंड्रेड पैसे हो गए। हंड्रेड पैसे का मतलब वन रुपी। और करके लिख देना इसको, और का मतलब ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो ये दोनों आंसर हो सकते हैं, या फिर इक्वल करके भी लिख सकते हैं, इसके इक्वल ये लिख दो, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, add the following, add twenty five rupees thirty paise and twenty rupees and forty paise. अब देखो एक वैल्यू है ये यहाँ तक, ठीक है, ये एक वैल्यू है क्योंकि इसमें ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और थर्टी पैसे एक वैल्यू, फिर ये दूसरी वैल्यू है ट्वेंटी रुपीज़ एंड फोर्टी पैसे, ठीक है। तो रुपीज़ के नीचे रुपीज़, पैसे के नीचे पैसे। देखो रुपीज़ के लिए ये लिख दिया आर और पैसे के लिए पी एस लिख दिया। और रुपीज़ के नीचे देखो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ था, थर्टी पैसे था इस वाली वैल्यू में। दूसरे में क्या है ट्वेंटी रुपीज़, ट्वेंटी रुपीज़ के नीचे रुपीज़ और फोर्टी पैसे, पैसे के नीचे पैसा। ये सिर्फ दो वैल्यू है, कंफ्यूज नहीं होना कि ये चार वैल्यू हैं, ये दो ही वैल्यू हैं, ठीक है। तो जब आप ऐड करोगे ना तो रुपीज़ के नीचे रुपीज़ आना चाहिए, पैसे के नीचे पैसे आना चाहिए। तो देखो ऐड हो गए forty five rupees seventy, seventy paise आ गया, तो ऐसे लिख देंगे answer forty five rupees seventy paise. ऐसे ही सबको ऐड करना है, ये एक बार देख लो सभी जिनके पास बुक नहीं है, थोड़ा पॉज करके रोक के एक बार वीडियो को, फिर ये लिख लेना अपनी कॉपी पे और कर लेना। वैल्यूज़ मैंने दिखा दी हैं, देख चुके हैं ना। That's all for today's class. Have a nice day.